आज मैं आपको बताने वाला हूं दोस्तों कि आप अपने टीवी में से, चाहे कोई सा भी टीवी हो, Android TV, Smart Tv, तो आप उसमें से कोई एप्लीकेशन या कोई ऐप डिलीट कैसे कर सकते हो। यहाँ पे हमारे पास जो टीवी है वो सोनी कंपनी का है, पर ये थोड़ा असेंबल है यानी बनाया हुआ है, तो थोड़ा डिफरेंस लग रहा है। आपको भी आपके टीवी में थोड़ा डिफरेंस लगेगा, हर टीवी का अलग-अलग होता है। तो यहाँ पे आप थोड़ा समझ के अपने टीवी से ऐप डिलीट कर सकते हो, वो भी आसान तरीके से। सबसे पहले आप सेटिंग में आ जाइए, यानी जहाँ पे आपका मेन सेटिंग दिखाई देती है, जहाँ पे आप सारे एप्लीकेशन वगैरह देख सकते हो, जैसे कि यूट्यूब वगैरह। तो यहाँ पे हमारा ऐप्स में हम आते हैं, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं यूट्यूब है यहाँ पे हमारा, और सोनी लिव है। हम सोनी लिव को डिलीट करेंगे, ये गलती से हमसे इंस्टॉल हो गया है, हम इसे हटा देंगे। तो इसके लिए आप बैक करिए। बैक करने के बाद यहाँ पे आप इसके डैशबोर्ड पे आ जाइए, जहाँ पे सारे आपको टूल्स मिलते हैं, जैसे कि यहाँ पे ऐप्स है, ऐप स्टोर है, मीडिया है, नेटवर्क है, ऐप स्टोर है, कई सारे ऑप्शन हैं। तो यहाँ पे आपको सेटिंग में ही मिल जाएगा एक ऑप्शन, यहाँ पे सेटिंग है, इन चारों बटन्स को यूज़ करें। यहाँ पे आप ओके करें। इनमें से देखिए इन चारों पांचों ऑप्शन में जितने भी ऑप्शन आपके पास आते हैं उसमें आपको अनइंस्टॉल मिल जाएगा। अगर यहाँ नहीं मिलता है तो बैक करिए। अब यहाँ पे आपको मिलेगा टीवी असिस्टेंट, मिल सकता है, कंफर्म नहीं है, आपके टीवी में थोड़ा अलग भी हो सकता है। तो इसे ओपन करें, यहाँ पे ढूंढिए, यहाँ पे भी मिल सकता है वो चीज़। तो मेरे टीवी में यहाँ पर है, शायद आपके टीवी में बाहर ही हो। नीचे की तरफ आइए, यहाँ पे आपको मिलेगा ऐप अनइंस्टॉल, इस पर क्लिक करें। क्लिक करने के बाद यहाँ पे अनइंस्टॉल आ चुका है, इस पर क्लिक करें, ओके करें। यहाँ पे ओके करने को कहेगा, ओके करिए, यह अनइंस्टॉल हो जाएगा। अगर आपका ये यहाँ से नहीं होता है तो आप क्या करिए, आप वहीं पे जाइए जहाँ से आपने एप्लीकेशन या ऐप डाउनलोड किया था। जैसे यहाँ पर हम जाते हैं ऐप स्टोर में, यहाँ पे ऊपर की तरफ ऐप स्टोर में जाने के बाद यहाँ पे हम एक ऐप को देखते हैं, जैसे कि ये वाला, जैसे कि यहाँ पे डाउनलोड का आ रहा है, इंस्टॉल का ऑप्शन आ रहा है, ऐसे ही आपके में अनइंस्टॉल का ऑप्शन आ रहा होगा। तो आप उस पर आके अनइंस्टॉल कर दीजिए, आपका ऐप डिलीट हो जाएगा।